Hi friends, welcome to Ansari 29। My name is Shahab Ansari. दोस्तों, फायर अलार्म कोर्स के फोर्टीन वीडियो में हम लोग एड्रेसेबल फायर अलार्म सिस्टम की सेकंड टाइप की एड्रेसिंग क्या होती है वो सीखेंगे। इसके पहले वीडियो में मैंने आपको रोटरी टाइप जो स्विच है उसकी एड्रेसिंग कैसे करते हैं, यानी वन और डेसिमल के जो सिलेक्टर स्विच होते हैं उसको कैसे हम लोग सेट करते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो डिप टाइप की स्विच होती है, डिप टाइप की स्विच जो होती है वो उसकी एड्रेसिंग हम लोग कैसे करते हैं। अब ये डिप टाइप की जो स्विच की जो एड्रेसिंग है आपको कौन से सिस्टम में देखने को मिलेगी, कौन से पैनल में देखने को मिलेगी, तो ये आपको सिंप्लेक्स में देखने को मिलेगी, रावल में देखने को मिलेगी और थोड़े बहुत अपोलो के भी जो मैंने देखे थे सिस्टम और इसके जीएसटी के, EST3 के, इसमें भी आपको जो है ये देखने को मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये ये जो मॉडल आपको दिख रहा है ये DIP switch का एक मॉडल है, जिसमें आप देखेंगे ये एक डिटेक्टर है, ये डिटेक्टर का बेस है और यहाँ पर ये DIP switch यहाँ पर लगा हुआ है। इसको मैंने रिप्रेजेंट किया है यहाँ पर इस तरीके से और यहाँ पर ये मैंने एक चार्ट बनाया है। दोस्तों, मैं आपको डेफिनेटली ये श्योरिटी देता हूँ कि आप ये वीडियो अगर कंप्लीट देखेंगे ना तो डिप टाइप स्विच कैसे करते हैं और कितना आसान है आप कभी भी नहीं भूलेंगे। पर शर्त यह है कि आपको वीडियो जो है कंप्लीट देखना पड़ेगा without skipping any part of that video, ठीक है। तो ये एक चार्ट है, मैंने आपके इजी के लिए एक चार्ट बना के रखा हुआ है। तो सबसे पहले समझते हैं DIP switch का मतलब क्या होता है। बेसिकली DIP switch दोस्तों क्या होता है ना, उसके अंदर एक स्विच होता है जो अप एंड डाउन करके हम लोग उसको एड्रेसिंग सेट करते हैं। तो ये जो आप जहाँ पर जो व्हाइट कलर का ये देख रहे हैं ना, ये अप एंड डाउन यानी ऊपर नीचे होता है। आप नॉर्मल एक स्क्रू ड्राइवर के हेल्प से इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। इसके नीचे आप देखेंगे तो नंबर लिखा one two three four five six seven eight nine. इसी के हेल्प से दोस्तों हम लोग जो है एड्रेसिंग करते हैं। अच्छा, कोई कोई सिस्टम, कोई कोई डिटेक्टर ऐसा होता है जिसके अंदर आ, जो वन टू थ्री फोर की जगह इस तरीके से लिखा होता है one two then four then eight then sixteen then thirty two then sixty four then one twenty eight. अच्छा, ये अगर इस तरीके से अगर लिखा रहेगा तो बहुत आसान होता है एड्रेसिंग करने के लिए, लेकिन अगर इस तरीके से लिखा रहेगा one two three four five six seven eight nine तो वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। बट मैं आपको गारंटी बोलता हूँ, अगर मेरा वीडियो आप देख लेंगे ना तो कभी भी आप नहीं भूलेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं इसका मतलब क्या है। जैसे मान लेते हैं ये एक एड्रेसिंग के नंबर्स दिए हुए, इसी के हेल्प से हम लोग जो है एड्रेसिंग करते हैं। तो अभी पहले सबसे पहले इजी एग्जांपल समझते हैं, जो जो कि वन टू यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए ये बटन, ये बटन के नंबरिंग दिए हुए, ये बटन के नंबरिंग दिए हुए और ये उसके जो है आ, ये जो उसके है उसके एक्चुअल जो क्या है उसकी वैल्यू, यानी वन की वैल्यू वन है। अगर टू नंबर का स्विच ऑन करेंगे तो उसकी वैल्यू क्या बन जाती है, टू बन जाती है। अगर थ्री ऑन करेंगे तो उसकी वैल्यू फोर बन जाती है, फोर ऑन करेंगे तो उसकी वैल्यू एट हो जाती है। तो इस तरीके से जो नंबर्स दिए हुए उसकी एक्चुअल वैल्यू यहाँ पर, यहाँ पर जो ऑन ऑफ का कंडीशन है वहां पर दी हुई है। चलिए दोस्तों, मैं आपको एक बहुत ही ईजी तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ ये किस तरीके से होता है।
तो दोस्तों जैसा कि मैं यहाँ पर नंबर लिखा हूँ इस तरीके से one two three four five six seven eight, उसकी जगह आपको one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight भी हो सकता है। थोड़ा सा आप इसमें ध्यान से समझिए क्या कॉन्सेप्ट है ये। अगर मेरे को किसी डिटेक्टर को, मान लीजिए किसी डिटेक्टर की पीछे इस तरह की नंबरिंग दी हुई है, ठीक है, तो अगर मुझे किसी भी डिटेक्टर को एक नंबर, वन नंबर करना है तो मुझे क्या करना है, ये जो मेरी DIP switch होगा, मैंने आपको बताया DIP switch है, ये जो मेरी DIP switch है, इस DIP switch के वन नंबर के बटन को मेरे को जो वन नंबर यहाँ पर रहेगा, जैसे मान लो DIP switch है तो यहाँ पर लिखा होता है, कभी भी आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा रहेगा ऑन पोजिशन, यहाँ पर लिखी रहेगी मेरी ऑफ पोजिशन, ओके, और यहाँ पर लिखा रहेगा या फिर वन ऑन या ऑफ लिखा रहेगा, या ऑन की जगह वन लिखा रहेगा, या फिर जीरो लिखा रहेगा। तो अगर मुझे किसी भी डिटेक्टर को वन नंबर असाइन करना है, यानी एक नंबर एड्रेस देना है, तो उस पोजीशन में हम लोगों को जो स्विच की पोजीशन वो ऊपर छोड़ देनी है, और बाकी जो स्विच की पोजीशन रहेगी फोर एट सिक्सटीन या जो भी रहेगी वो सारी की सारी नीचे की रहेगी, यानी हम लोग को वन नंबर का स्विच को ऊपर की तरफ धकेल देना है। तो इस केस में हमारा क्या होगा, एक नंबर एक्टिवेट हो जाएगा। अब अगर मुझे दो देना है, किसी भी एड्रेस, किसी भी डिटेक्टर को मुझे दो एड्रेसिंग देना है, तो उस केस में मुझे क्या करना है दोस्तों, उस केस में मुझे यहाँ पर, उस केस में मुझे, इस केस में मुझे यहाँ पर, इस केस में यहाँ पर मुझे इसको, इसको ये रखना है। देखिए उस केस में मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, ये इसको मैं एज इट इज रखूंगा, यहाँ पर जो टू नंबर का है उसको मैं ऊपर कर दूंगा, तो मेरी वन जीरो पे रहेगा, जीरो पोजीशन पे, और टू मेरा ऊपर चले जाएगा। अब आप बोलेंगे सर थ्री कैसे करेंगे, तो थ्री पोजीशन के लिए टू को भी ऊपर करना है और वन को भी ऊपर करना है, तो ये वन प्लस टू ये मेरा क्या बन जाएगा दोस्तों, थ्री, ठीक है। रैंडमली अगर आपको नाइन, नाइन देना है तो नाइन, तो नाइन आपको यहाँ पर चेक करना है कि नाइन किसके करीब आता है। जैसे मैं आपको एक सिंपल तरीके से फिर से बताता हूँ, वापस से लिखता हूँ, one two three one two four eight sixteen thirty two sixty four और वन ट्वेंटी एट। दोस्तों ये आपको लिखा हुआ मिलेगा, ये डिटेक्टर के पीछे इस तरह का लिखा हुआ रहेगा। अब मैंने आपको क्या बोला, नाइन हम लोग नाइन नंबर डिटेक्टर देना, नाइन नंबर, तो नाइन यहाँ पर देखना है किसके करीब आता है, तो नाइन यहाँ पर किसके करीब आता है दोस्तों, एट के करीब आता है, तो एट की स्विच को हम लोग क्या कर देना है, ऊपर कर देना है। और एट में कितना और चाहिए हम लोग को, वन, तो वन नंबर की स्विच को हम लोग को ऊपर कर देना है। तो ये मेरा क्या बन जाएगा दोस्तों, ये मेरा बन जाएगा नाइन नंबर का एड्रेस। अब मान लीजिए हम लोग किसी डिटेक्टर को ट्वेंटी फाइव देना है, क्या देना है, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव देने के लिए मुझे देखना पड़ेगा नियरेस्ट ट्वेंटी फाइव के नियरेस्ट मेरा कौन सा है, तो ट्वेंटी फाइव से छोटा नंबर देखना है। ट्वेंटी फाइव छोटा नंबर मेरा सोलह है, तो सोलह वाली स्विच को मैं क्या कर दूंगा, ऊपर कर दूंगा। अब कितना मेरा बच रहा है, अगर सोलह में मैं आठ मिलाता हूं तो कितना हो जाता है, मुझे कितना करना है, ट्वेंटी फाइव करना है। सिक्सटीन में मैं एट मिलाता हूं तो कितना होता है दोस्तों, ट्वेंटी फोर, तो मैं इसको ऊपर कर देता हूं, तो मेरा अभी अभी कितना हो गया ट्वेंटी फोर, मेरे कितना कम हो रहा है, मुझे एक और कम हो रहा है, तो मैं एक नंबर की स्विच को ऊपर कर दूंगा, तो ये मेरा कितना बन जाएगा, मेरा बन जाएगा ट्वेंटी फाइव। मान लीजिए आपको किसी नंबर को सेवेंटी सेवेंटी एट देना है, सेवेंटी एट। तो सेवेंटी एट कहाँ पर फिट बैठता है, तो सेवेंटी एट मेरे सिक्सटी फोर के पास बैठता है, तो सिक्सटी फोर के नंबर को मैं ऊपर कर दूंगा, सिक्सटी फोर हो गया। अब सेवेंटी एट से सिक्सटी फोर में और कितना डिफरेंस आ रहा है, तो सिक्सटी फोर और मैं, मैं अगर मैं सिक्सटीन और ऐड करता हूँ तो ये मेरा छः चार, इसको मैं यहाँ साइड में आपको ऐड करके दिखाता हूँ। सिक्सटी फोर में सिक्सटीन मैंने ऐड कर दिया तो मेरा हो गया six four zero carry one seven eight, तो ये मेरा एटी हो गया। तो मैं सिक्सटी फोर के साथ सिक्सटीन को ऐड नहीं कर सकता हूँ, सिक्सटी फोर के साथ मैं एट को ऐड करता हूँ। सिक्सटी सेवन मुझे एड्रेसिंग देना है सेवेंटी एट, सेवेंटी एट में से सिक्सटी फोर मैंने निकाल दिया तो कितना हो गया, एट में से फोर गया टू, एट में से फोर गया फोर, सेवन में से सिक्स गया वन, तो कितना बचा फोर्टीन, यानी फोर्टीन मुझे और ऐड करना है। तो फोर्टीन के लिए मैं सिंपल क्या करूंगा, एट को ऐड करूंगा क्योंकि सिक्सटीन ज्यादा हो जा रहा है, तो मैं एट को ऑन करूंगा और फोर को ऑन करूंगा और टू को ऑन करूंगा, तो eight plus four plus two मेरा कितना हो गया, ये फोर्टीन हो गया और प्लस सिक्सटी फोर, यानी फोर्टीन और सिक्सटी फोर ये मेरा कितना बन गया दोस्तों, ये मेरा बन जाएगा सेवेंटी एट। तो इसी तरीके से हम लोग एड्रेसिंग करते हैं। मान लीजिए आपको देना है नाइनटी नाइन, नाइनटी नाइन देना, तो नाइनटी नाइन के लिए आपको क्या करना है सिक्सटी फोर। अब नाइनटी नाइन से सिक्सटी फोर कितना कम हो रहा है, तो आपको सिंपल मैथमेटिक्स करना है। नाइनटी नाइन में से आपको सिक्सटी फोर आपने ऑलरेडी असाइन कर दिया, कितना आपको बचा, नाइन में से फाइव गया चार और नौ में से छह गया तीन, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और एड्रेस आपको देना है, तो थर्टी फाइव एड्रेस आपको देना है। तो आपको कौन कौन सा ऑन करना है, आपको एक तो सिक्सटी फोर को ऑन करना है, ठीक है, उसके बाद थर्टी फाइव चाहिए हम लोगों को, तो थर्टी फाइव के लिए हम लोग को थर्टी टू ऑन करना पड़ेगा, तो थर्टी टू वाले नंबर को हम लोग को ऑन करना है, ठीक है। तो अभी भी कितना बच गया पैंतीस, तीन अभी और बचा हुआ है, तो तीन और बचा है, तो हम लोग वन और टू को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग टू नंबर की की को भी ऑन कर देंगे, डिप को ऑन कर देंगे और वन नंबर को भी ऑन कर देंगे। तो जब ये one number, two number, thirty two, sixty four, जब इन सबको ऑन करेंगे तो मेरा एड्रेस दोस्तों क्या बन जाएगा नाइनटी नाइन। यानी जो भी स्विच को आप, जो भी DIP switch के आप ऊपर करेंगे, जो भी DIP switch के ऊपर करेंगे वो उसका एड्रेस ले लेगा, वो काउंट करेगा और सबको हम लोग को सिंपली क्या कर देना है, ऐड कर देना है, वो आपका एड्रेस दोस्तों बन जाएगा। सिंपल है। I hope आपको दोस्तों समझ में आ गया होगा DIP switch से हम लोग कैसे जो है इसकी प्रोग्रामिंग करते हैं, कैसे हम लोग इसकी एड्रेसिंग करते हैं। अच्छा, इसके अंदर एक चीज और है कि अगर मान लीजिए आपके डिटेक्टर में इस तरीके का नंबर अगर दिया हुआ है, आ, इस तरीके जैसे मैंने आपको बताया one two three four one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight, अगर ये इस तरफ का नंबर आपको दिया रहता है तो बहुत आसानी से समझ में आता है। लेकिन अगर किसी डिटेक्टर में अगर आपका सिंपल one two three four five six seven eight, अगर इस तरीके से एट DIP switch बोलते हैं इसको, अगर एट इसी तरीके नंबर दिए हुए हैं तो फिर कैसे समझेंगे? तो उसके लिए सिंपल मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना पड़ेगा। उसमें ऐसा है, जब आप प्रोग्रामिंग करते हैं, जब आप जब कमीशनिंग करते हैं, नया सिस्टम इंस्टॉल करते हैं, तो उस टाइम पर क्या होता है दोस्तों, उस टाइम पर आपको एक चार्ट दिया जाता है, तो वहां से आप देख के कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए भी बहुत ही सिंपल मैथ्स है। वन का मतलब होता है दोस्तों वन, टू का मतलब होता है टू, थ्री का मतलब होता है टू का डबल फोर, फोर का, फोर का मतलब होता है फोर का डबल नहीं होगा, हाँ डबल, तो कितना होगा आपका एट, फाइव का हो जाएगा आपका थर्टी टू, सॉरी सिक्सटीन, इसका एट का डबल सिक्सटीन का आपका हो जाएगा, सिक्स का थर्टी टू, सेवन का आपका हो जाएगा सिक्सटी फोर और एट का हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी एट। इस तरीके से ये नंबर को याद किया जाता है। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। अगर कोई भी डिटेक्टर के अंदर one two three four five six seven eight इस टाइप का है dip switch है, उसको आपको एड्रेसिंग देना है तो आपको इसमें कन्वर्ट करना होगा और आप जो है इजीली जो है उसको एड्रेस असाइन कर सकते हैं। दोस्तों एड्रेसिंग करने के टाइम एक चीज का ध्यान जरूर रखिए कि अगर आपकी एड्रेसिंग के dip switch में अगर एक भी प्रॉब्लम हुई तो डबल एड्रेस का फॉल्ट आएगा और फिर आप परेशान होते हैं कि सर डबल एड्रेस का फॉल्ट आया, डिवाइस ऐड नहीं हो रहा है, डिवाइस एरर आ रहा है, तो ये सारी चीजों का ध्यान दोस्तों रखना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एड्रेस कार्ड जो होता है उसकी जो उसकी प्रोग्रामिंग हम लोग किस तरीके से करते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और आपके फ्रेंड्स और कंपनी ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।